आपका स्वागत है CIENCE CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। जो हमने कल Numerical छोड़े थे वहीं से हम स्टार्ट करते हैं। देखो जो Numerical है वो जो आज वाले Numerical है वो कल वालों से बहुत अलग है। देखेंगे आप, एक यौगिक की संरचना काय केंद्रीय प्रकार की है, उसका परमाणविक द्रव्यमान 50 है। यदि भुजा ए का मान, अभी स्मॉल ए में भी आ सकता है और कैपिटल ए में भी आ सकता है, यदि भुजा ए का मान 250 पी एम, पी एम का मतलब होता है पिकोमीटर है, तो मातृ कोष्ठिका का घनत्व क्या होगा? आपको पता हो तो हमने जब चैप्टर फर्स्ट पढ़ रहे थे तब हमने लास्ट टॉपिक पढ़ा था विमाओं की गणना, तो वहाँ पर एक फॉर्मूला निकाला था हमने, ये रहा वो फॉर्मूला, डी बराबर Z into M upon N A, N A Avogadro संख्या है और ए क्यूब, ए क्यूब क्या था हमारा क्रिस्टल का घनत्व था, और यहाँ पर ए किसको शो करता है, भुजा को शो करता है। तो इधर ध्यान देना, यहाँ पर जो आपको ज्ञात करना है इस फॉर्मूले के अंदर आपको क्या क्या पता होना चाहिए, जेड पता होना चाहिए, जेड कैसे निकालें अभी देखेंगे हम, एम दिया हुआ हो सकता है और एन ए हमें पता होना चाहिए और ए भी वो दिया हुआ होगा। ध्यान देना, यहाँ पर ये जो संरचना दी गई है वो क्या दी गई है, काय केंद्रीय प्रकार की दी गई है। और अगर हमें पता हो तो कोई काय केंद्रीय संरचना में क्या होता है कि अवयवी कण जो होते हैं वो कोनों के साथ साथ काय के केंद्र पर भी क्या होती है, पाया जाता है। कोनों के साथ साथ काय के केंद्र पर भी क्या होता है, पाया जाता है। देखेंगे आप तो अगर इसकी संरचना देखें हम तो इस टाइप की होती है। कोनों के साथ साथ जो अवयवी कण होते हैं या अणु परमाणु आयन होते हैं वो कहाँ पर भी पाया जाता है, काय के केंद्र पर भी पाया जाता है। काय के केंद्र का मतलब बिल्कुल बीचों बीच में, ठीक है, और कोनों पर तो बिल्कुल पाया ही जाएगा। तो इस प्रकार अवयवी कण दो जगह पाए जा रहे हैं। तो इधर ध्यान देना, अब इसके अंदर हमें अवयवी कणों की संख्या निकालने आना चाहिए, हम पहले निकाल भी चुके हैं। देखो काय के केंद्र पे जो अवयवी कण होता है उसका पूरे का पूरा योगदान उसी मातृ कोष्ठिका में होता है, तो उसका योगदान कितना गिना जाता है, एक। और जो कोनों हो, कोने होते हैं वो कितने होते हैं, आठ कोने होते हैं, और एक का योगदान कितना होता है भाई, एक बटे आठ। तो इसको सोल्व करेंगे तो ये आठ से आठ कैंसिल, तो यहाँ भी एक और एक, एक और एक कितने हो जाएँगे, दो। तो यहाँ पर जो अवयवी कणों की संख्या निकली, मतलब जेड का जो मान निकला है वो कितना निकला है, दो। ए उसने बिल्कुल दे रखा है हमें, यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं अपन ए के बारे में भी। ए उसने दे रखी भुजा 250 पिकोमीटर, पिकोमीटर है, लेकिन जो हमारा द्रव्यमान है वो ग्राम में है, याद रखना ये ग्राम है, 50 ग्राम है।
ठीक है, यहाँ पर 250 पिकोमीटर है और हम जानते हैं इलेवंथ क्लास में हमने पढ़ा है भाई कि भाई एक पिकोमीटर बराबर क्या होता है, दस की घात माइनस बारह मीटर होता है। अब इस मीटर को भी हम किसमें चेंज करें भाई, सेंटीमीटर में चेंज करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे भाई, सौ से गुणा कर देंगे तो यहाँ पर बारह की जगह क्या घात बचेगी भाई, केवल दस घात ही बचेगी और ये मान किसमें चेंज हो जाएगा, सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, हमने पिकोमीटर किसमें बदल दिया, सेंटीमीटर में चेंज कर दिया है, क्योंकि पूरे मान हमें सीजीएस में रखने पड़ेंगे। किसमें रखने पड़ेंगे, सी जी और ये एस पद्धति। आप जानते हैं, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा एम के सी जी एस पद्धति। तो यहाँ पर पूरा का पूरा मान हमें किसमें रखना पड़ेगा भाई, सी जी एस में रखना पड़ेगा। तो ये ग्राम में है तो इसको किसमें बदलना पड़ेगा हमें, सी में, मतलब सेंटीमीटर में बदलना पड़ेगा। तो हमने इसलिए पिकोमीटर को किसमें बदला है, सेंटीमीटर में बदला है। तो अब बात करते हैं कि भाई एम तो दिया हुआ उसने बिल्कुल पचास ग्राम, जेड हमने ज्ञात कर ही लिया है और ए को हमने किसमें बदल दिया है भाई, सेंटीमीटर में। तो याद रखना ये दो सौ पचास इंटू दस की घात माइनस दस किसमें है ये मान, अब सेंटीमीटर में है। तो अब बात करते हैं फॉर्मूले में वैल्यूज़ रख देते हैं। जेड बराबर दो रख दिया, एम बराबर पचास रख दिया और एन ए, एन ए आवोगाद्रो संख्या होती है, हम सभी जानते हैं, और आवोगाद्रो संख्या कितनी होती है, six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री होती है। अब देखो यहाँ पर ए क्यूब है तो ये बिल्कुल ए का मान रख दिया दो सौ पचास इंटू दस की घात माइनस दस का होल क्यूब है। अब इसको आगे सोल्व करें आप तो देखो आपको पता होगा दो इंटू पचास बराबर क्या हो जाएगा भाई, सौ हंड्रेड अपॉन यहाँ पर आपके six point zero two three into दस की पावर प्लस ट्वेंटी थ्री है, कितनी है, प्लस ट्वेंटी थ्री है। अब देखो यहाँ पर जो है आपका क्यूब किस किस का है, 250 का ही क्यूब है। तो 250 का क्यूब मतलब 250 कितनी बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें, तीन बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। 250 इंटू 250 इंटू 250। अब एक बात और बता देता हूँ यहाँ पर मैं आपको कि भाई 10 की घात माइनस दस है एक दो सौ पचास के पीछे, तो यहाँ पर कितनी बार 250 आए, तीन बार आए। तो 10 की घात माइनस दस, दस की घात माइनस दस, दस की घात माइनस दस लिखेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो आप क्या कर सकते हैं, जब आधार समान होते हैं तो घातों को क्या कर देते हैं हम, जोड़ देते हैं, और सारी की सारी किसी माइनस में है तो 10 की घात माइनस दस को तीन बार लिखेंगे, इससे बढ़िया है कि हम 10 की घात माइनस क्या कर देंगे यहाँ पर तीनों की घातों को जोड़ देंगे, माइनस दस माइनस दस माइनस दस, तो कितनी हो जाएगी? दस की घात माइनस तीस। अब देखो सिंप्लीफिकेशन करना हमें आना चाहिए। यहाँ पर प्लस तेईस घात हैं और यहाँ पर माइनस के तीस हैं, तो आपको पता होगा जब आधार समान है तो घातें जुड़ती हैं, तो एक प्लस में और एक माइनस में तो क्या होंगे, दोनों माइनस हो जाएंगे। तो कितनी बचेगी यहाँ पर? माइनस की सात घात बचेगी अब, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो है ये मान है six point zero two three और दो सौ पचास, दो सौ पचास, दो सौ पचास, जब इनका भाग लगाएंगे तो लगभग आंसर कितना आएगा, सौ में भाग लगाएंगे तो इतना zero point zero zero one zero six into ten की पावर प्लस फोर है। तो अब देखो इसको मैं और सिंप्लीफाई करूँ तो आप इसको कुछ बुक्स में इस तरह से भी मान लिखा जा सकता है कि भाई अगर हमें ये घातें हटानी है चारों की चारों मान लो, मान इसी तरह से लिखा जाता है। कई बार कंपटीशन एग्जाम में भी घातें नहीं दी जाती है, तो आपको देखो यहाँ पर क्या करना है, जो ये पॉइंट है इसको चार संख्या बाद शो कर देंगे हम, तीन और एक चार, तो मतलब क्या आंसर हो जाएगा दस की घात sorry ten point six, ten point six gram प्रति सेंटीमीटर। क्या हो जाएगा ना आंसर इसका, अब क्योंकि सारी घातें हटा दी हमने तो यहाँ से पॉइंट हटाएंगे, पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार जीरो लग जाएगी और चार जीरो से ये चार जीरो कट जाएगी और क्या बचेगा मात्र अपना दस की घात पॉइंट छः ग्राम आंसर आएगा। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को सोल्व करना है, कोई इतना टफ नहीं है, लेकिन हमें क्या निकालना ज़रूरी है इस प्रकार के क्वेश्चंस के लिए, एक तो उनके अंदर जेड निकालना मतलब अवयवी कणों की संख्या निकालना, और एक हमें पिकोमीटर कौन सी पद्धति में दिया गया है उस हिसाब से देखना। जैसे पिकोमीटर को हमने किस में चेंज किया, सेंटीमीटर में, ये चेंज करना हमें इलेवंथ क्लास में फिजिक्स में सिखाया गया है, तो हमें ये भी चेंज करना आना चाहिए। बाकी कुछ भी नहीं है, वैल्यू रख दो और आंसर आपके ईजीली आ जाएंगे। अगला न्यूमेरिकल सेम इसी जैसा है, देखेंगे आप। देखो एक तत्व क्रिस्टलीकृत होकर फलक केंद्रीय संरचना बनाता है जिसकी भुजा की लंबाई कितनी है, 250 पिकोमीटर है। यदि इस तत्व के 200 ग्राम, देखो वापस ग्राम आ चुका है तो सीजीएस पद्धति आ चुकी है, ग्राम परमाणु का द्रव्यमान हो तो घनत्व क्या होगा। सेम बात यहाँ पर अब देखो जो आपका क्रिस्टल है कौन सा है, फलक केंद्रीय, और आप सभी को पता होगा कि भाई फलक केंद्र के अंदर अवयवी कण कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, कोनों के साथ साथ, ये कोने आठ कोने, ठीक है, साथ साथ फलकों के केंद्र पर भी पाए जाते हैं। फलक कितने होते हैं, छः होते हैं, और एक का योगदान प्रत्येक फलक पर जो अवयवी कण है उनका योगदान कितना होता है, एक बटा दो, तो छः इंटू एक बटा दो प्लस आठ इंटू एक बटा आठ। आगे सोल्व करा तो यहाँ से जब छः को कट किया दो से अपन ने, तो कितनी बार कट करता है आपको पता है, तीन बार, और यहाँ पर आठ से आठ गया, आठ से आठ एक बार कट जाएगा और क्या बचेगा आपका एक, तीन और एक कितना कर देंगे चार हो जाएंगे, तो जेड।
कितने हो गए अपने फोर। बाद में देखेंगे आप तो कितना यहाँ पर भी 250 पिकोमीटर है, इसको हमने किसमें डायरेक्ट किसमें चेंज कर दिया है, सेंटीमीटर में। कैसे क्या आपको पहले बता चुके हैं कि भाई एक पिकोमीटर बराबर क्या होता है, दस की घात माइनस बारह मीटर होता है, उसको सेंटीमीटर में चेंज किया तो क्या हो गया, दस की घात माइनस दस सेंटीमीटर हो गया। आगे बात करते हैं तो भाई डी बराबर Z into M upon N A A cube, यहाँ आपका क्या होता है, फॉर्मूला होता है, वैल्यूज़ रख देते हैं। यहाँ पर आपको जेड, जेड इसने नहीं रखा, यहाँ पर क्या रखेंगे आप, जेड की वैल्यू रखेंगे कितनी, चार, ठीक है, चार इंटू दो सौ, ठीक है। उसके बाद आप ये वैल्यूज़ रख दी हमने, ये सेम रख दिया। यहाँ पर भी आपको पता होगा कि दस की घात तेईस है और ये यहाँ पर दस की घात माइनस दस के क्यूब है, तो ये दस की घात तीस बन जाएगा। फिर कारण घातें कट जाएंगी, फिर काटा पीटी करते हैं अपन, जो भी है वो का आंसर आएगा आपका वापस इसमें आएगा। तो मैं आपको फिर बता देता हूँ कि अगर आपको ये चार घात हटानी है तो वापस इस पॉइंट को आप क्या कर सकते हैं, पीछे ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आपका आंसर किसमें आ जाएगा, बिना घातों वाला आ जाएगा। तो यह बहुत ईजी है, इतना टफ नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपको बस ये करना आना चाहिए कि वैल्यूज़ रखकर भाग देना आना चाहिए। ये बड़ी बड़ी वैल्यूज़ हैं, इनको आप शॉर्ट में कर सकते हो। Six point zero two three है तो आप सिक्स पॉइंट जीरो टू का ही भाग लगा लो। जैसे 250 है तो 250 को और सिंप्लीफाई कर सकते हैं हम, जीरो हटा दें इसके, जीरो हटाकर यहाँ पर से भी घातें हटा सकते हैं। तो आप कई तरीके से मैथ्स में सोल्व कर सकते हैं, लेकिन जिसको आप जितना ईजी लगता है उसी में वे में सो करें, सोल्व करें क्वेश्चंस को। आगे बात करते हैं जो अगला ऐसा ही क्वेश्चन है, इसी फॉर्मूले से बनेगा, लेकिन थोड़ा सा आपको कंसेप्ट क्वेश्चन रहेगा वो। देखते हैं आप आगे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है कंपटीशन एग्जाम के हिसाब से, देखना आप ध्यान देना। ये आपके शायद ये वाला जो क्वेश्चन है 2012 में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में आ चुका है, आरबीएससी के अंदर आ चुका है। लिखना देखना यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, एक एफ सी सी आई ठीक है, एकमात्र कोशिका है जिसकी एफ सी सी है। एफ सी सी का घनत्व दो सौ पचहत्तर ग्राम है, ये क्या है, ग्राम है। एकक कोशिका की कोर की लंबाई कितनी है, छः सौ चौवन पिकोमीटर है। तो बताइए कि क्रिस्टल, क्या क्रिस्टल, और वो क्रिस्टल भी किसका देता है आपको, यहाँ पर के बी आर का क्रिस्टल देता है। किसका देता है वो, के बी आर. इसने गायब कर रखा है तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ आपको, जब आप न्यूमेरिकल लिखेंगे क्वेश्चन तो यहाँ पर के बी आर ऐड कर लेंगे। बताइए कि के बी आर, क्या के बी आर फलक केंद्रीय घनीय संरचना है। तो यहाँ पर आप दोनों जगह पर क्या लिख सकते हैं, लिखेंगे आप आगे के बी आर लिखेंगे। के बी आर मतलब पोटेशियम ब्रोमाइड। ये क्वेश्चन आया हुआ है, याद रखना।
2012 के अंदर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में। क्या लिखेंगे आप यहाँ पर क्वेश्चन, देखो वापस बोल देता हूँ मैं। के बी आर पोटेशियम ब्रोमाइड का घनत्व 2.75 ग्राम है, एकक कोष्टिका के कोर की लंबाई छः सौ चौवन पिकोमीटर है, तो बताइए कि के बी आर फलक केंद्रीय संरचना है। तो देखो इसने पूछा क्या है, फलक केंद्रीय संरचना कैसे साबित करेंगे हम, पहले यहाँ पर फोकस करना है, क्योंकि यहाँ पर फॉर्मूले में तो हम भाई डी निकाल सकते हैं, जेड निकाल सकते हैं, एम निकाल सकते हैं, क्यूब निकाल सकते हैं, भाई इसमें कैसे पता करेंगे सर? तो आपको पता होना चाहिए कि फलक केंद्रीय के अंदर जो अवयवी कणों की संख्या होगी वो कितनी होगी, चार होगी। तो मतलब यहाँ पर हमें z बराबर कितना प्राप्त होना चाहिए, चार प्राप्त होना चाहिए। मतलब यहाँ पर अब टोटल मिलाकर बात क्या ज्ञात, क्या ज्ञात करना है हमें, z ज्ञात करना है, जो कितना आना चाहिए, चार। तभी जाकर जो के बी आर है वो क्या सिद्ध हो सकता है, फलक केंद्रित। तो देखो एक थोड़ा कंसेप्ट क्वेश्चन है, इसलिए मैं आपसे बोला थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे क्वेश्चन को। क्या साबित करना है हमें, फलक केंद्रीय, और हमको पता है कि भाई फलक केंद्रीय के अंदर z बराबर क्या होता है, चार होता है। ध्यान देंगे कैसे होता है, ये आपको बताया गया है अभी हाल जस्ट कि भाई जो अवयवी कण है फलक के केंद्र पर भी पाए जाते हैं और अवयवी सॉरी कोनों पर भी पाए जाते हैं। तो दोनों को अगर अपन सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या होता है, तीन तो निकलेंगे फलक पर और एक निकलेगा आपका कोनों पर, तो टोटल हो जाएगा चार। देखेंगे आप जेड डी बराबर Z into M N A A cube, Z आपको ज्ञात करना है बिल्कुल, ठीक है। देन उसके बाद एम उसने आपको दिया हुआ नहीं है, मैंने आपसे कहा था कई बार नहीं देगा वो, तो यहाँ पर आपको पोटेशियम ब्रोमाइड दे रखा है, पोटेशियम ब्रोमाइड दे रखा है, तो इनका हमें क्या पता होना चाहिए, अणुभार ज्ञात होना, सॉरी परमाणु भार ज्ञात होना चाहिए। आप कैसे ज्ञात करेंगे परमाणु भार, आपको पता है जब इलेवंथ क्लास में हम पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर पोटेशियम का तो दे रखा याद है आपको उनचालीस होता है, और ब्रोमीन का होता है कितना, अस्सी होता है। दोनों को जोड़ते हैं तो क्या निकल जाता है भाई, कैपिटल एम निकल जाता है, एक सौ उन्नीस आया है। अब यहाँ पर वापस आपको जो ए दे रखा है वो पिकोमीटर में दे रखा है, इसको हमने किसमें चेंज कर दिया भाई, सेंटीमीटर में। डी बराबर उसने दे रखा है बिल्कुल क्लियर साहब भाई कितना है भाई, दो सौ पचहत्तर ग्राम वगैरह। तो अब इसको अब देखो यहाँ पर जेड को ज्ञात करना है तो आपको पता होगा फॉर्मूला क्या था हमारा, डी बराबर Z into M N A A cube. तो यहाँ पर हमें क्या करना है, ज्ञात जेड करना है। तो जेड ज्ञात करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, जो संख्याएं हैं उनको वज्र गुणा करके अलग अलग कर देंगे। जैसे ये दोनों संख्या ये कहाँ चली जाएगी, इधर, और जो हमारा एम है वो कहाँ जाएगा, नीचे। तो देखो यहाँ पर ये रहा फॉर्मूला, ये बन गया आपका जेड बराबर क्या हो जाएगा, N A three D three. अब ये डी यहाँ ना आकर कहाँ जाएगा आपके, ऊपर ही रहेगा, ये इंटू डी, ठीक है, यहाँ पर इंटू है और ये क्या है आपका डी, ऊपर ही फॉर्मूला आएगा। देन उसके बाद आप वैल्यूज़ रख देते हैं, बिल्कुल सही रखिए वैल्यू दो पॉइंट सात पाँच, ये आपका क्या रख दिया गया है, घनत्व रख दिया गया है। Six point zero two three ये किसकी वैल्यू रख दी गई है, एन ए की वैल्यू रख दी गई है, डी की वैल्यू भी हो गई। अब जो बची है लास्ट में छः सौ चौवन इंटू दस की घात माइनस दस का होल क्यूब, ये किसकी वैल्यू रख दी गई है भाई, ए क्यूब की वैल्यू रख दी गई है।
अब जब इसके अंदर अपन भाग लगाते हैं किसका, 119 का, तो यहाँ पर लगभग आंसर कितना आ रहा है, चार आ रहा है। तो इसका मतलब साबित हो चुका है, सिद्ध हो चुका है कि भाई जब चार आ रही है अवयवी कणों की संख्या, तो इसका जो जालक होगा, घनीय संरचना होगी इसकी, वो कैसी होगी, फलक केंद्र। क्योंकि हम जानते हैं कि भाई फलक केंद्र के अंदर अवयवी कणों की संख्या कितनी होती है, चार होती है। अब आपको एक बात बता देता हूँ कि जितने भी हमने न्यूमेरिकल सोल्व किए हैं ये सारे आपके आरबीएससी पैटर्न वाले हैं, तो आप लोग इन पर ही फोकस रखें, क्योंकि इसी टाइप के न्यूमेरिकल इस चैप्टर से बनने के चांसेस होंगे, अदरवाइज़ मैं इनसे कोई क्वेश्चन बनने के चांसेस नहीं हैं। तो आप इन्हीं इसी टाइप के जो छः सात टाइप के जो क्वेश्चंस लिखाए गए हैं इन्हीं को सोल्व करें, इनसे रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन बुक्स में दिए गए हैं उनको सोल्व करने की कोशिश करें, और नहीं आते हैं तो आप प्रॉब्लम क्लासेस के अंदर पूछ सकते हैं। तो आपका दिन शुभ हो, आप जुड़े रहिए SCIENCE CLASSES के साथ।